हेलो फ्रेंड्स, मैं गीता, आज मैं फिर आ गई हूँ इंसुलिन का प्लांट लेके। ये एक औषधीय प्लांट है। मैं इससे पहले भी एक वीडियो अपलोड की थी insulin plant के ऊपर, जो कि insulin plant दूसरे किस्म का था। उसके पत्ते ब्रांचेस में राउंड राउंड गोल घूम के ऐसे था, जैसे कोई हमारे घर में सीढ़ी रहती है वैसे ही था। और ये दूसरे किस्म का प्लांट मैं मंगाई हूँ। तो मेरे भैया का नर्सरी है तो मैं वहाँ से मंगाई हूँ बिहार से। और इसको आप अगर नर्सरी में ख़रीदने जाएंगे तो पचास से चालीस से पचास रुपया लगेंगे पर प्लांट। तो मुझे चार प्लांट भैया ने भेजे हैं। तो प्लांट देखिए बहुत ही अच्छा है। तो जिसके घर में diabetes के रोगी रहते हैं उनको ये प्लांट ज़रूर लगानी चाहिए, शुगर प्लांट। जो मैं पहले वाली बताई थी जिसके पत्ते थोड़े मोटे थे, थिकनेस थे, जैसे सकुलेंट्स के पत्ते होते हैं वैसे ही थे। मेरे चैनल में वो वीडियो भी डाला हुआ है, आप देख सकते हैं। और इसके पत्ते थोड़ी पतली होती है और लंबा, जैसे कोई फूल का पत्ता होता है, मिर्ची का पत्ता, वैसे ही है। और इसके पत्ते खाने में थोड़े कड़वे होते हैं। देखिए ऐसे प्लांट होते हैं इंसुलिन के दूसरे वाले। दो किस्म का मैं, मुझे अभी पता चला है दो किस्म का ही है, पता नहीं और भी होंगे। तो इसके पत्ते ऐसे होते हैं, तो जिसको शुगर है, हाई diabetes है, वो अगर सुबह तीन पत्ता को लेके ऐसे ही चिबा के अगर बढ़िया से मुंह में दांत से चिबा लेते हैं, चिबा के पानी पी लेते हैं तो भी काम करेंगे। या तो आप नहीं चिबा के खा सकते हैं तो इसको पत्ते को कोई ठंडी जगह में, छायादार जगह में पंखे के नीचे सुखा ले, सुखा के आप पाउडर बना के रख ले और सुबह खाली पेट खाने से आधा घंटा पहले एक चम्मच ले ले, तो इससे भी diabetes बहुत कंट्रोल में आती है। तो मेरे हस्बैंड को शुगर है, diabetes के पेशेंट है, तो इसीलिए मैं दोनों प्लांट मंगा के रखी हूँ। पहले मंगाई थी एक बहन का घर से लाई थी और ये भैया का नर्सरी से मंगाई हूँ। और जिसके घर में शुगर का पेशेंट रहते हैं तो ज़रूर ऐसे प्लांट लगा के रखना चाहिए। दवाई तो चलेगी, साथ साथ में ये प्लांट के जो पत्ते हैं इसको खाने से जो दवाई है धीरे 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 दवाई का जो पावर होती है या दवाई का जो ये क्वांटिटी होती है उसको डॉक्टर कमा देंगे। अगर हमारे शुगर लेवल घट जाएंगे तो डॉक्टर भी उसके दवा, दवाई का पावर जो होती है कम कर देंगे। जैसे इंसुलिन का मात्रा अगर बारह पॉइंट लेना हो तो अगर ये diabetes का पत्ता खाएंगे, शुगर पत्ता, तो ये अगर सुबह सुबह खाते हैं तीन पत्ते करके तो धीरे धीरे अगर शुगर कमने लगे तो आप शुगर को माप के देख ले कितना है, अगर कम रहा है तो आप जो इंसुलिन का मात्रा है बारह से दस कर देंगे डॉक्टर, आठ कर देंगे, ऐसे ही ये काम करती है। लेकिन आपको दवाई बिल्कुल नहीं छोड़नी है, मैं ये सलाह नहीं दूँगी क्योंकि मेरे हस्बैंड को शुगर है। ये सब पत्ते या मेथी वगैरह, insulin plant का पत्ते, ये सब खाने से diabetes कमती है, बिल्कुल क्योर नहीं होती। तो आप लोग इसको प्लांट को रखें तो जो दवाई खाते हैं या इंसुलिन का इंजेक्शन लेते हैं उसका क्वांटिटी कम हो जाएगी। क्या पता आस्ते आस्ते धीरे धीरे यही पत्ते खाते खाते इंसुलिन छूट भी जाए। ऐसा तो हुआ नहीं है मेरे घर में अभी तक। मैं दूसरे वाले पत्ते खिलाती हूँ जो राउंड राउंड घूम के उगते हैं पत्ते, उसको खिलाती हूँ। ये तो अभी मंगाई हूँ। तो ये खाते रहे तो शुगर लेवल ज़रूर घटता है इससे। हमारे घर में शुगर चेक करने की मशीन है, मैं खिला के इक्कीस दिन बाद बाद चेक करती हूँ तो थोड़े दस बीस पंद्रह ऐसे पॉइंट कम जाते हैं। तो डॉक्टर पास जाके आप लोग अपना दवाई का जो पावर है उसको भी कम करा सकते हैं। और क्या पता धीरे धीरे खाते खाते शुगर को, शुगर तो क्योर नहीं होता है, ख़त्म नहीं होता है, रहता ही है, कम हो जाती है। तो इसीलिए ऐसा प्लांट को, शुगर प्लांट को आपके घर में अगर शुगर का मरीज़ हो तो आप ज़रूर लगाएँ ऐसे शुगर प्लांट ये वाले, चाहे पहले मैं और एक वीडियो अपलोड की हूँ वो वाले, दोनों को आप लगा सकते हैं। तो मैं दोनों किस्म का मंगा ली हूँ क्योंकि मुझे तो चाहिए ही, दवाई खिलाती हूँ फिर इंसुलिन भी लेते हैं, इसीलिए मुझे दोनों प्लांट चाहिए, इसीलिए मैं दोनों प्लांट मंगा के रखी हूँ। तो इसको ज़मीन में लगाऊंगी, ज़मीन में लगाने के बाद जब ग्रो होगी तो आप लोगों को मैं ज़रूर दिखाऊंगी। गमले में लगाने से सिक्सटी परसेंट मिट्टी और फोर्टी परसेंट कोई भी ऑर्गेनिक खाद डाल के लगा दे। तो bye friends, subscribe my channel.